Hello my dear students, how are you? Dear student, आज आप लोग के सामने एक ऐसा वीडियो रिकॉर्ड होकर पहुंच रहा है जो बिल्कुल करंट है और जो कल की चर्चा से शुरू हुआ है, वो है महिलाओं के लिए विवाह की उम्र 18 से 21, minimum age for marriage of women 18 to 21 years. ये चर्चा बहुत तेज़ी से चल रहा है। सभी लोग, शिक्षाविद, न्यायविद, राजनेता, सभी लोग अपने अपने विचार इस पर दे रहे हैं। आज हम आपके सामने इसके जो विधिक पहलू हैं वो आपके सामने रखेंगे और उस लीगल जो एस्पेक्ट्स है उसको आप लोग समझें और देखें। डियर स्टूडेंट, आप लोग जो जुड़े हुए हैं वो Pariksha Refresher YouTube चैनल के द्वारा हम लोग एक दूसरे से जुड़े हैं। जो Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल है वो आप लोग के सहयोग से लास्ट ईयर में स्टार्ट किया गया था और इसके आज लगभग 7000 सब्सक्राइबर हो रहे हैं। आप लोग से ये मेरा विशेष रूप से अनुरोध है कि आप लोग अगर चाहते हैं कि ऐसे लगातार आप लोग को न्यूली अपडेट मिलते रहें तो आप लोग Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, आइकन बटन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इससे ये फ़ायदा होगा कि आगे जो भी वीडियोज़ आप लोग के लिए बनेंगे वो आप लोग को तत्काल मिलते रहें। और देखिए, ये फैसिलिटी पूरी फ्री है, कोई इसकी न चार्जेस हैं। ये केवल हमने अपने स्टूडेंटों के लिए बनाया है ताकि सर की आवाज़ दूर दूर तक अपने स्टूडेंटों तक पहुंच सके। तो डियर स्टूडेंट, जो आज का टॉपिक है वो ये है कि कल कैबिनेट की मंजूरी मिल गई है महिलाओं के लिए विवाह की उम्र 18 से 21 बढ़ाने की। अब जो शीतकालीन सत्र शुरू होगा, इसमें इसको विधेयक के रूप में लाया जाएगा और अगर ये संसद के दोनों सदनों के द्वारा पास हो जाता है और फिर हमारे राष्ट्रपति महोदय की स्वीकृति मिल जाती है तो ये कानून का रूप ले लेगा और फिर जो मिनिमम एज है वो 18 से बढ़कर 21 महिलाओं की हो जाएगी। अब जरा हम लोग ये जानें कि क्या क्यों इसकी आवश्यकता पड़ी, इस कानून को लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो देखिए, माननीय प्रधानमंत्री जी ने महिला सशक्तिकरण के बारे में जब पिछले वर्ष लोकसभा में विशेष भाषण दिया था, तब ये हुआ था कि एक कमेटी बनाई जाए और उस कमेटी के रिकमेंडेशन को देखा जाए कि क्या महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए उनकी उम्र को बढ़ाने की आवश्यकता है विवाह की। तो जो समता पार्टी की पूर्व अध्यक्षा रही जया जेटली जी, उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनी, जया जेटली समिति, वर्ष 2020।
और इस कमेटी ने 16 विश्वविद्यालय जो यूनिवर्सिटीज़ है हमारे इंडिया की, वहाँ के 16 यूनिवर्सिटीज़ के उन्होंने हज़ारों छात्राओं से इस कमेटी ने बात किया। ऑनलाइन भी बात हुई, ऑफलाइन भी बात हुई और उनके विचार लिए गए कि जो यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट्स हैं वो क्या चाहती है। तो अधिकांश लोग छात्राओं ने ये विचार दिया कि नहीं, उम्र 18 से बढ़कर 21 होनी चाहिए महिलाओं की शादी की, क्योंकि जो लड़के होते हैं यानी छात्र होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, उनको तो 21 वर्ष तक अपने जीवन को सजाने संवारने का मौका मिलता है, क्योंकि 21 के पहले वो शादी कर नहीं सकते। और जो महिलाएं होती हैं वो अभी स्कूली शिक्षा प्राप्त की ही रहती हैं, क्योंकि 18 वर्ष की जो बच्ची होती है वो बहुत होती है 12वीं कर पाती है, तो वो उसकी जो आगे की कॉलेज की लाइफ होती है, यूनिवर्सिटी की लाइफ होती है, वो बाधित हो जाती है अगर उसके 18 वर्ष में विवाह हो जाता है, क्योंकि विवाह के बाद एक नया जीवन, नया दायित्व उसके सामने आता है। ये विचार कमेटी के सामने स्टूडेंटों ने रखा, जो फीमेल स्टूडेंट थी। तो कमेटी ने अपने 5 महत्वपूर्ण बिंदु महिलाओं की उम्र 18 से 21 विवाह के बढ़ाने के बारे में बताया। पहला तो ये बताया कि जो समाज की एक धुरी है महिला, महिलाओं का सशक्तिकरण तभी होगा जब उनको अवसर मिलेगा अधिक से अधिक काम करने का। दूसरा, लैंगिक समानता। एक तरफ पुरुष को अपना जीवन संवारने का 21 वर्ष तक मौका मिलता है, तब वो विवाह के योग्य होते हैं। तो जो महिलाएं हैं उनको भी 21 वर्ष तक का अवसर मिले, वो भी अपने जीवन को संवार सके। और तीसरी चीज़, जो स्कूली शिक्षा के बाद उनका शिक्षा का अभाव हो जाता था वो दूर होगा। तीसरी चीज़, जब 18 वर्ष तक की बच्चियों का विवाह हो जाता था और विवाह के बाद वो गर्भवती होती थी तो मृत्यु दर काफ़ी देखा गया। तो ये कहा गया मृत्यु दर को रोका जाए और साथ-साथ उनके पोषाहार, पौष्टिक आहार की भी व्यवस्था की जाए। तो जब वो 21 वर्ष के रहेंगे तो उनके अंदर जो विशिष्ट ज्ञान आ जाएगा तो उससे वो अपनी स्वास्थ्य को भी ध्यान में रखेंगी और साथ-साथ होने वाले बच्चे का भी पालन पोषण अच्छी तरह से कर सकेंगी।
ये जो कमेटी की रिपोर्ट थी इन सब आवश्यकताओं की, इसको कैबिनेट के सामने रखा गया। कैबिनेट कमेटी की पूरी रिपोर्ट पर विचार किया। विचार करने के बाद कैबिनेट ने ये देखा कि आवश्यक है ये शर्तों को स्वीकार कर लिया, क्योंकि देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद जो 38 है, 38, उसमें कहा गया लोक कल्याणकारी राज्य। लोक मतलब भारत में रहने वाले महिला, पुरुष, वृद्ध, नवजात शिशु, अवयस्क, सभी के लिए कहा गया कि लोक कल्याण, और तभी भारत लोक कल्याणकारी राज्य बन पाएगा जब सबका ध्यान रखा जाए। तो चूंकि ये एक तरह से कॉन्स्टिट्यूशन से भी प्रोटेक्टेड था ये कमेटी की रिपोर्ट, तो कैबिनेट ने अपनी इस पर मंजूरी लगाई। अब देखिए भारत में कब कब शादी के बारे में क्या उम्र रखी गई। देखिए आप लोग जानते हैं कि जो हमारे यहाँ बहुत बड़ा लंबा समय तक शासन किया वो ब्रिटिशरों किया, अंग्रेज़ों ने किया। तो ब्रिटिश इंडिया में पहली बार 1891 में शादी की उम्र 12 साल निर्धारित की, और उस समय जो कानून बना वो एज ऑफ कंसेंट एक्ट, मतलब विवाह के लिए सहमत की आयु 12 वर्ष। इसी के बाद 1929 में ब्रिटिश पीरियड में ही शादी की उम्र 14 साल कर दी गई, और जो ये किया गया उस कानून का नाम था चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रिक्शंस एक्ट, बाल विवाह निषेध अधिनियम। और देखिए जनरल स्टडीज़ का क्वेश्चन भी है कि इस कानून का नाम उस समय दिया गया था शारदा कानून, Sharda act. ये बराबर एग्जाम में आता है। तो उस समय 12 वर्ष को बढ़ा बढ़ाकर 18 वर्ष किया, तो सॉरी वेरी सॉरी 14 वर्ष। इसके बाद जो हमारी इंटरिम गवर्नमेंट थी, अंतरिम सरकार, हम लोग स्वतंत्र हो गए थे, जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार चल रही थी। अंतरिम सरकार ने 1949 में जो शादी की उम्र थी वो चौ पंद्रह वर्ष कर दी। देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग हम लोग का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी है। और इसके बाद जब हमारा संविधान लागू हो गया, और संविधान लागू होने के बाद 1955 में, 1955 में जो <clears throat> हमारी सरकार ने शादी की उम्र थी वो 18 वर्ष निर्धारित, हिंदू मैरिज एक्ट के। अब डियर स्टूडेंट, इसको हम आगे बढ़ाते हैं। थोड़ा सा हम आप लोग को जो Pariksha Refresher है, पब्लिकेशन सर का जो Pariksha Refresher लॉ क्लासेस चलती है, इन सब पे थोड़ा सा आप लोग को जानकारी दे देते हैं ताकि नए स्टूडेंटों को पता चल जाए और वो आ, इसकी सुविधा अधिक से अधिक उठा सके।
देखिए सर का अपना लॉ का जो मैटर मैटर है, सिविल जज का, एपीओ का, एडीजे का, वो आप ध्यान रखिएगा Diglot फॉर्म में होता है। Diglot फॉर्म का मतलब होता है हिंदी इंग्लिश दोनों में। ये Pariksha Refresher के नाम से निकलता है। आप लोग गूगल पर जाकर Pariksha Refresher को सर्च करेंगे तो आप लोग को ये वेबसाइट आ जाएगी और वेबसाइट को आप क्लिक करेंगे तो जो हमारे द्वारा मटेरियल तैयार किया गया है उसके लिए एक एरो आता है शॉप। जब आप उसको क्लिक करेंगे तो ये देखिए जो लॉ के नोट्स हैं, ये कुछ नोट्स को हमने आप लोग के लिए अपलोड करा दिया। देखिए सर का पहले मटेरियल जो था वो पूरे नॉर्दर्न इंडिया में कोई ऐसा स्टेट नहीं था जहां नहीं जाता था, चाहे बिहार हो, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान। लेकिन कोविड के दौर में थोड़ा स्ट्रक्चर बदल गया। मटेरियल आज भी निकल रहा है लेकिन लॉ नोट्स के फॉर्म में, और जो लॉ नोट्स के फॉर्म में निकल रहा है ये ध्यान रखिएगा, ये केवल आपको जो एड्रेस या मोबाइल नंबर बताया गया है उसी के थ्रू मिल पाएगा। अब ओपन मार्केट में नहीं मिल पाएगा। पहले दिल्ली में पूरे ओपन मार्केट में जाता था, लेकिन अब कोविड के समय में सब मटेरियल को ऑनलाइन कर दिया गया। देखिए सर का जो Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल है, ये लास्ट ईयर कोविड के दौर में आप लोगों ने शुरू कराया था अगस्त 2020, और इसको इतना आप लोगों ने प्यार दिया, इसको इतना आप लोगों ने सराहना दिया, इसको आप लोग इतना सपोर्ट दिया कि मात्र एक वर्ष के आसपास हो रहे हैं और 7000 सब्सक्राइबर इसके हुए। और इस बीच में इस चैनल ने हफ्ते में एक दिन तो कोशिश किया कि आप लोग को लॉ का कोई ना कोई टॉपिक से रूबरू कराया जाए। हम समझते हैं कोई ऐसा हफ्ता न रहा हो वीक जब आप लोग को एक कम से कम हो सकता है तीन तीन चार चार भी वीडियोस आप लोग को मिले लॉ से रिलेटेड। और हम चाहते हैं ये आगे भी मिलते रहें। इसके लिए बस आप लोग को थोड़ा सहयोग ये करना है कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें, आइकन <clears throat> बटन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ये channel fully fully free of cost है। कोई भी सुविधा, शुल्क, फीस, डोनेशन कुछ भी नहीं लिया जाता। ये केवल आप लोग के बेनिफिशरी के लिए केवल बनाया गया।
ये स्टूडेंट सर का जो Pariksha Refresher क्लासेस है जो अब 31 ईयर में पहुंच गया है, अभी तक ये ऑफलाइन था, पिछले 2 वर्ष से ये ऑनलाइन कर दिया गया है। और एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑनलाइन अब कंटिन्यूसली रहे, क्योंकि आज की डेट में अगर आप देखें, फिर आप लोग सुन रहे हैं कोविड का दौर बढ़ गया, ओमिक्रॉन का दौर बढ़ गया। आज तो ऐसा भी पता चला कि हाई कोर्ट में एक जज साहब को भी कोविड का दौर से उनको पीड़ित होना। तो ऑनलाइन में आप भी सुरक्षित, हम लोग भी सुरक्षित, कोई किसी प्रकार का डर नहीं। तो ये क्लासेस हायर जुडिशियल के लिए, पीसीएस जज, सिविल जज के लिए, एपीओ के लिए सारे बैचेस चल रहे हैं। आप लोग नीचे दिए गए नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर nine double zero five zero seven eight six, दूसरा है nine three three five one four four two six. ये सर के अपने नंबर है। जो पहला वाला नंबर है इस पर आपको बराबर बात होगी, ये व्हाट्सअप नंबर भी है, गूगल पे भी नंबर है। तो इस पर गूगल पे करके स्टूडेंट जो भी सामग्री चाहते हैं वो मंगा भी सकते हैं। और यही व्हाट्सअप नंबर है, गूगल पे पे आप अपना पेमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट डाल दीजिएगा, पोस्टल एड्रेस लिख दीजिएगा और आप लिख दीजिएगा कौन सा मटेरियल चाहिए, वो आपको चला जाएगा। सब चीज़ बहुत ही सुविधाजनक बना। डियर स्टूडेंट, आप लोग के लिए एक लॉ के नोट्स के रूप में how to prepare for interview तैयार कर दिया गया है, अवेलेबल भी है। देखिए इसकी खासियत क्या है कि इसमें सर ने तो जो मेहनत किया वो तो किया, इसके बाद इसमें ढेर सारे जुडिशल ऑफिसर्स, एडीजेस, डिस्ट्रिक्ट जज, यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, यूनिवर्सिटी के लॉ के प्रोफेसर्स, डॉक्टर, साइकोलॉजिस्ट, सब लोगों ने अपने अपने ओपिनियन रखे हैं। और एक लाइन दो लाइन की ओपिनियन नहीं बल्कि दो दो पेज की ओपिनियन। कैसे आप इंटरव्यू की तैयारी करें, क्या क्या आप पहले से तैयारी करें। और इस किताब को जिसने भी पढ़ा इतनी सराहना किया कि हमें भी लगा कि हमारी जो मेहनत थी वो सार्थक हो। तो ये किताब आप लोग के लिए अवेलेबल है, आप जब चाहें तब इसको मंगा सकते हैं। हाँ देखिए डियर स्टूडेंट, जो हम लोग बात कर रहे थे कि 18 से 21 है, विदेशों में क्या स्थिति, तो एक देखिए आपके सामने चार्ट है कि विदेशों में हमने कुछ कंट्री का जो स्टडी किया, तो ब्रिटेन में जो शादी की न्यूनतम आयु हो वो 16 वर्ष, अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, बांग्लादेश आदि देशों में 18 वर्ष।
और चीन में जो शादी की उम्र है वो 20 वर्ष। ये विदेशों के मुख्य मुख्य देशों के शादी की उम्र थी। अब क्वेश्चन ये होता है कि अगर ये कानून का रूप ले लेता है जो भारत के कैबिनेट ने पास किया है, तो किन किन कानूनों के ऊपर इसका असर पड़ेगा? क्योंकि अभी तक जो हम लोग के कानून है वो 18 वर्ष वाले हैं। 21 वर्ष का अगर नया कानून बन जाता है तो किन किन कानूनों के ऊपर असर पड़ेंगे, इस पर भी हमने आप लोग के लिए स्टडी किया। तो देखिए जो किन किन कानून में होगा बदलाव, सबसे पहले जो स्पेशल मैरिज एक्ट है 1954 का, उस पर बदलाव हो, क्योंकि जो स्पेशल मैरिज एक्ट है या हिंदू मैरिज एक्ट है 1955 का, और जो 2006 का चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रिक्शंस एक्ट है, बाल विवाह निषेध अधिनियम, इस पर भी प्रभाव पड़ेगा। क्योंकि इस सब तीनों एक्ट में जो विवाह की न्यूनतम आयु है 18 वर्ष है बालिकाओं के लिए और बालक के लिए 21। तो इसमें भी परिवर्तन होगा। और आप लोग जानते हैं जो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 की सेक्शन 5 है, धारा 5, जिसमें 5 कंडीशन बताई गई है वैलिड मैरिज के, तो उसमें जो कंडीशन नंबर 3 है उसमें तो स्ट्रिक्टली कहा गया है 18 वर्ष से कम उम्र की लड़की का विवाह और 21 वर्ष के नहीं होना चाहिए। तो ये सब एक कानूनों में भी भारत सरकार को परिवर्तन करने पड़ेंगे। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा, आप लोग लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और एक बार आप लोग से बस इतना ही कहेंगे कि आप लोग इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स जो आपके रिलेटिव्स हों, क्योंकि ये लॉ के स्टूडेंटों के साथ साथ समाज के हर वर्ग के लिए चैनल है। इसमें तो हमने देखा कि हमारे इतने ढेर सारे डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, वो लोग भी इससे जुड़े हुए हैं, उनको भी कहते हैं कि बहुत अच्छा लगता है। हम एक बार आप लोग से ये चाहते हैं कि आप लोग इसको इतनी दूर तक पहुंचाइए, इस सर की आवाज़ दूर दूर तक पहुंचे। आप लोग भी अपना सुझाव ज़रूर दीजिएगा और कोई ऐसा आप लोग विषय भी बता सकते हैं कि जिसमें आप वीडियो चाहते हैं, लॉ का सब्जेक्ट हो आप लोग बताइएगा तो कोशिश करेंगे कि आपकी भी जो डिमांड होगी उसको भी पूरा किया जाए। Thank you my dear students.